प्रस्ण 12, निम्न लिखित में कौन सा कथन सत्य है, प्रस्ण 12 का पहला, क्या है माइनस 4, फिर है माइनस 12 बटा 5, फिर है माइनस 9 बटा 5, यानि माइनस 4, बड़ा है, किस से बड़ा है, माइनस 12 बटा 5, माइनस 9 बटा 5 से, यह सत्य है या असत्य है, यह हमें बताना है, ठीक है, तो देखे, माइनस 4, अब इन दोनों का, घटाएंगे इन दोनों को, तो 5 उब 5 का लगुत्म क्या हो जाएगा, पांच, तो हर यहां पर बड़ाबर है, तो बस अन्स को लिख देंगा, माइनस 12, माइनस 9, तो माइनस 4, माइनस 12, माइनस 9, कितना हो जाएगा, माइनस 21, तो यहां पर लिखेंगे, माइनस 21, बटा 5, अब माइनस 4, अब माइनस 21 को 5 से भाग देंगे, तो कितना आएगा, माइनस 4, देखें, पांच उब 20, एक बचेगा, तो 10 मलो देंगे, तो 10 हो गया, फिर 5 दूना 10 तो देखे माइनस 4 बड़ा है कि माइनस ये माइनस 4 बड़ा है माइनस 4 दस मलो 2 से ये सही है क्योंकि दोनों माइनस में है देखे 4 भी माइनस में है 4 दस मलो 2 भी माइनस में है तो इसको हल करने पर कितना आ गया माइनस 4 दस मलो 2 तो दोनों माइनस में है इसलिए 4 बड़ा होगा यानि माइनस 4 बड़ा होगा माइनस 4.2 से क्योंकि दोनों माइनस में है तो माइनस 4.2 छोटा होगा माइनस 4 से तो यह सत्य कथन है क्योंकि इसको हल करने पे कितना आया माइनस 4 बटा 2 माइनस 4.2 तो ये सही है क्योंकि माइनस 4 माइनस 4.2 से बड़ा है तो हम लिखेंगे सत्य इसका उत्तर क्या हो जाएगा तो इसका उत्तर में लिख देंगे सत्य यानि ये सत्य है माइनस 4 बड़ा है माइनस बारा वटा पांच माइनस नौ वटा पांच से ये सत्य है दूसरा दूसरा है माइनस तीन वटा पांच माइनस माइनस साथ वटा पांच छोटा है एक वटा पांच से ये कह रहा है तो ये सत्य है या सत्य कैसे पता चलेगा तो इसको हल करेंगे तभी पता चलेगा माइनस तीन वटा पांच माइनस साथ वटा पांच माइनस तीन वटा पांच माइनस साथ चोटा है एक बटा 5 से इस तरह लिख लेंगे इसको देखें, 5 लगुत्म लेने पर माइनस 3, माइनस, माइनस 7 माइनस 7 को कोश्टक में ले लेंगे अब यहां पर माइनस 3 कोश्टक खटाएंगे, तो माइनस माइनिस क्या हो जाएगा, प्लस, तो प्लस साथ हो जाएगा, बटा पाँच, छोटा है, एक बटा पाँच से, अब साथ में से तीन घटा देंगे, क्योंकि तीन माइनिस में है, तो क्या आजाईगा, चार यानि चार बटा पांच छोटा है किससे एक बटा पांच से तो देखें हर दोनों का बराबर है यानि एक का पांच भाग हो रहा है यहाँ पे चार का पांच भाग हो रहा है तो कौन बड़ा होगा चार बटा पांच बड़ा होगा तो यह तो गलत दिया है क्योंकि देखिए हर दोनों का बराबर है तो अंस में जो बड़ा होगा वही बड़ा होगा वही भिन बड़ा होगा यानि जब हर बराबर होता है तो अंस में जो बड़ा होता है वही भिन बड़ा होता है तो यहाँ पे हर बराबर है और अंस में चार एक से बड़ा है यानि चार बटा पांच बड़ा होगा और ऐसे भी एक का पांच भाग हो रहा है और चार का पांच भाग हो रहा है तो ये ज्यादा बड़ा बड़ा टुकडा निकलेगा जैसे मान लिजे एक रोटी का पांच भाग और चार रोटी का पांच भाग तो ये बड़ा बड़ा टुकड पांच तो यहांपे 20 आ रहा है यानी ये बढ़ा होगा इस से क्यूंकि यहां पर 5 कुना 1 5 आ रहा है तो 4 वटा 5 बढ़ा है तो यह सत्य है इसका उत्तर लिख देंगे यानीrest दिया है क्यूंकि 4 वटा 5 वड़ा है 1 वटा 5 से इसलिए यह सत्य है 4 वटा 5 जो है छोटा है एक वटा पांच से ये असत्य है क्योंकि चार वटा पांच बड़ा है एक वटा पांच से ठीक है तो इसका असत्य लिखेंगे क्योंकि ये गलत दिया है क्यानि माइनस तीन वटा पांच माइनस माइनस साथ वटा पांच छोटा है एक वटा पांच से ये गलत है क्योंकि माइनस तीन वटा पांच माइनस माइनस साथ वटा पांच बड़ा है किसे एक वटा पांच से ठीक है तो ये असरत्य होगा इसका उत्तर प्रस्न तेरा अभाल करेंगे सरल करें प्रस्न तेरा का पहला तो पहला प्रस्न है तेरा का एक बटा बार एक बटा बार प्लस माइनस पांच बटा अठारा माइनस साथ बटा चोबिस तो प्रस्न क्या है एक बटा बार प्लस माइनस पांच बटा अठारा माइनस साथ बटा चोबिस तो इसको हल करना है तो सबसे पहले क्या करना होगा लगुत्तम लेना होगा 12, 18 और 24 का क्यूंकि भीन का ये जोड घटाओ है तो भीन का जोड घटाओं में क्या करते हैं लगुत्तम लेते हैं हर का तो हर यहां पे कौन कोन है 12, 18 और 24 तो 12, 18 और 24 का लगुत्तम निकालेंगे तो देखे, 12, 18 और 24 का लगुतम तो 12, 18 और 24 का लगुतम क्या होगा? तो देखे, 12, 18 और 24 में सबसे बड़ा 24 है 24 का पहाड़ा पढ़ते हैं, 24 का 24 24 दुना? 48 48, 18 से नहीं कड़ता है ठीक है? 24 दिया, 72 72, 18 से भी कड़ जाता है, 12 से भी यानि 72 लगुतम होगा इसका लगुतम कितना होगा? 72 इसका लगुतम कितना होगा? 72 12, 18 और 24 का लगुतम हो जागा? 72 क्योंकि 72, 12 से भी कड़ जाता है, 18 से भी और 24 से भी तो बारा चक बहत्तर देखें बारा चक बहत्तर तो छे गुना एक छे लिग देंगे यहाँ पर अठारा चौक बहत्तर अठारा से बहत्तर चार बार में कटता है अठारा चौक बहत्तर तो पांच चौक बीस लिग देंगे यहाँ पर और प्लस माइनस देखें प्लस है यहाँ पर माइनस है तो प्लस माइनस क्या हो जागा माइनस यहाँ पर माइनस का चीन नहीं देंगे 24 तिया 72 तो 7 तिया 21 यहाँ माइनस का चीन है तो माइनस का चीन नहीं देंगे इस तरह लिख लेंगे अब हो जाएगा 6 माइनस 20 माइनस 21 कितना होगा तो 20 21, 20 विश चालिस एक 41 यानि माइनस 20 और माइनस 21 हो गया माइनस 41 बटा 72 तो 6 माइनस 41 बटा 72 अब यहाँ पे 41 माइनस में है 6 प्लस में है तो 41 में से 6 घटा लेते हैं तो कितना आ जाएगा 35 35 बटा 72 और 6 छोटा है 41 बड़ा है और बड़ा के साथ माइनस का चीन है तो यहाँ पे माइनस का चीन है देदेंगे यानि माइनस 35 बटा 72 इसका उत्तर होगा इसका उत्तर कितना होगा माइनस 35 बटा 72 दूसरा दूसरा में है एक बटा 6 पलस माइनस दो बटा 3 माइनस माइनस दो बटा 15 यह प्रस्न है एक बटा 6 पलस माइनस दो बटा 3 माइनस माइनस दो बटा 15 तो 6 तीन और 15 का लगुत्तम क्या होगा 6 तीन और 15 का लगुत्तम तो 6 तीन और 15 में सबसे बटा 15 है 15 का पहाड़ा पढ़ लेते हैं तो 15 दूना 30 देखें 30 जो है 3 से भी कट जाता है और 6 से भी कट जाता है 10 बार में 10 तीन तीन तो 10 को 2 से गुना कर देंगे यानि 10 दूना 20 पलस माइनस क्या होगा माइनस 15 दूना 30 15 दूना 30 तो 2 दूना 4 और माइनस माइनस देखें यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है तो क्या हो जाएगा पलस माइनस माइनस पलस इस तरह लिख लेंगे अब 5 पलस में है और 4 भी पलस में है तो 5 चार 9 हो जाएगा यहां पर और 20 माइनस में है यानि माइनस 20 लिख लेंगे बटा 30 अब 9 मेंसे 20 घटा देंगे 20 बड़ा है 9 से 20 मेंसे 9 घटा देंगे कितना आएगा 11 11,9,20 होता है बटा में 30 है 20 बड़ा है 9 से और 20 बड़ा संख्या के साथ माइनस का चिन है यानि ये माइनस में आएगा 9 में से 20 को घटाएंगी कितना आजाएगा माइनस 11 तो इसका उत्तर आगया माइनस 11 बटा 30 पांच बटा नो प्लस माइनस 2 बटा 3 माइनस माइनस 7 बटा 6 तो पांच बटा 9 प्लस माइनस 2 बटा 3 माइनस 7 बटा 6 ये है प्रस्न तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे पांच बटा 9 देखें प्लस माइनस क्या हो जागा माइनस ये दो प्लस और ये माइनस में है तो प्लस माइनस माइनस यानि माइनस 2 बटा 3 माइनस माइनस हो जागा प्लस तो पांच बटा 9 माइनस 2 बटा 3 प्लस 7 बटा 6 इस तरह लिख लेंगे प्लस माइनस हो जागा माइनस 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 हो जागा प्लस अब यहाँ पे नौ तीन और छे का लगुत्तम तो नौ तीन और छे में नौ बड़ा है तो नौ का पहाड़ा पढ़ेंगे नौ का नौ दूना अठारा अठारा देखें तीन से भी कड़ जाता है छे से भी कड़ जाता है तो अठारा लगुत्तम होगा 18 लगुतम होगा तो 9 दूना 18 तो 5 दूना 10 9 दूना 18 तो 5 दूना 10 3 चक 18 तो 6 दूना 12 6 ती 18 तो 7 21 यहां माइनस का चिन है तो माइनस देंगे यहां पे प्लस का चिन है तो प्लस देंगे फिर से देखें 9 दूना 18 तो 5 दूना 10 3 चक 18 तो 6 दूना 12 6 ती 18 तो 7 21 इस तरह लिख लेंगे अब जो प्लस प्लस में उसको जोड लेंगे तो 21, 10, 31 माइनस 12 21, 10, 31 माइनस 12 बटा 18 इस तरह लिख लेंगे अब 21 में से 12 को घटाएंगे 11 में से 2 गया 9 यह हो गया 2 2 में से 1 गया 1 यानि 19 आ जाएगा बटा में क्या है 18 तो इसका उत्तर आ चुका है 19 बटा 18 तो 31 plus में है 12 माईनस में तो प्लस माइनस क्या हوتा है यह 31 plus में है 12 माईनस में है तो बड़ा संख्या प्लस में है इसलिए प्लस में उत्तर आएगा तो 31 में से 12 गया गया तो 19 आ जाएगा यानि 19 बटा 18 इसका उत्तर होगा प्रेसने चार तो प्रेसने चार में है चार प्लस माइनस इगारा बटा पांच प्रेसने चार क्या है चार प्लस माइनस इगारा बटा पांच प्लस माइनस एक तीस बटा माइनस पांच ये है प्रेसन तो 4 प्लस माइनस 11 बटा 5 देखें माइनस 11 बटा 5 प्लस माइनस 31 बटा माइनस 5 तो इसको हम इस तरह पहले लिख लेंगे 4 प्लस तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे 4 प्लस माइनस क्या होगा देखिए प्लस माइनस माइनस प्लस माइनस माइनस होता है तो माइनस दे देंगे और 11 वटा 5 लिख लेंगे अब यहाँ पर प्लस का चीन देंगे क्यों देंगे क्योंकि दोनों माइनस में है 31 भी माइनस में है और 5 भी माइनस में है तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस तो बस 31 वटा 5 लिख देंगे यहाँ पर क्योंकि दोनों माइनस में है तो माइनस माइनस प्लस होता है यानि प्लस में हो जाएगा 31 बटा 5 तो दोनों माइनस को हटा देंगे क्योंकि माइनस माइनस क्या होता है प्लस इस तरह हम लिख लेंगे अब 5 पांच का लगुत्म क्या होगा 5 5 पांच का लगुत्म 5 हो जाएगा तो यहां पे हर में कुछ नहीं है तो बस 5 को इससे गुना कर देंगे तो 5 और 20 माइनस यहां पे हर में 5 और लगुत्तम भी 5 है तो बस 11 को यहां पे लिख देंगे पलस का चीन है तो पलस का चीन देंगे अब हर में यहाँ पर 5 है और लगुत्तम भी 5 है तो बस 31 को लिख देंगे यहाँ पर अब 20 प्लस 31 देखिए 20 और 31 को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा 20 और 31 यानि 30 20 50 यह दोनों प्लस में है 31 भी प्लस में है और 20 भी प्लस में है तो 31 और 20 को जोड़ेंगे तो 30 20 50 यह यानि 51 माइनस 11 बटा 5 इस तरह आ जाएगा तो 51 में से 11 को घटाएंगे तो 1 में से 1 गया सून्या 5 में से 1 गया 4 यानि 40 बटा 5 40 को 5 से भाग देंगे तो 85 40 यानि 8 आएगा इसका उत्तर देखें कामन में से 11 गटाने पर कितना आ गया 40 और बटा में 5 है तो 45 5 से कट जाता है 8 बार में 85 40 होता है यानि इसका उत्तर हो गया 8 तो इस तरह प्रसन 13 हल करेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा 8 इसका उत्तर कितना आएगा 8 कर दो दोएगा 9 इसका उत्तर कितना आएगा नहां हुआ 23